नमस्कार जय जोहार मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का competition community के इस e-learning platform में जहां पर आज हमारे चर्चा का अमारे मन्थन का एक विशा है जिससे हम बोल रहे है cgpsc means answer writing यह बात इस चीज के लिए है यह बात यह आपके लिए topic kisilye मन्थन का विशा है तो कि हम देखते हैं कि जब भी हम लेखन start करते हैं जब भी main science writing अपन start करते हैं तो अपन एक चीज देखते हैं कि हमारे साथ समस्यां यह होती है कि sir हम लिख तो लेते हैं लेकिन हमको mark सच्छे नहीं मिलते और कई बार content हमारे दिमाग में होता है लेक से अपन बोलने हैं इस्ट्री आप 36 गड़ या 36 गड़ का इतिहास देखिए आज के इस टॉपिक में हम क्या क्या डील करने वाले हैं पहले ही बात कर लेते हैं सबसे पहले हैं हमारे लिए 2 नंबर 4 नंबर 8 नंबर और 15 नंबर के हम यहां प्रस्ण देखने वाले दूसरा हम इंग्लिस में भी देखने वाले हिंदिम भी देखने वाले दूसरी बात जब मैं आपको पढ़ाऊंगा जब मैं आपको लिख के बताऊंगा उसके बाद वह कैसे फार्म होगा एक्जैक्ट अर्थ 30 वर्ड में हैं दो नंबर के प्रस्ण अगर आपके लिए चार नंबर के को हमा लगाने सभी चीज़ों के उपर बात होगी मतलब एक एक वीडियो में सभी समस्त्याओं का समधान चलिए बीना किसी देर के बीना किसी मिलम के प्रारम करें श्रीगनेस करें आज के इस वीडियो का जिसे हम बोलने सीजी पीसी मेंस आंसर राइटिंग सीरीज देखें अगर बात करते हैं इस संग्राम सरीज में तो संग्राम सेरिज का मतलब है कि आपको अपनी जीवण को थोड़ा तौड़ा सा क्या करने आ infantry da पढ़ रहे सर हमारे पास टाइम बहुत कम है और कोमा सर आप आए हो तो आप हमारे लिए क्या कर रहे हो कोमार सर जब भी आते competition community की टीम जब भी आपके लिए कुछ न कुछ बेहतर है कुछ न कुछ न कुछ नहीं लेके आती है तो हमारा थीम है पढ़ाई रूकना नहीं चाहिए पढ़ाई नहीं रूकेगी तो आपके पढ़ाई को और आगे दिखाने के लिए आपके और आगे रास्ते में चलने के लि सबसे पहले क्या बोल रहे है सिंगहनपूर की गुफा चीत्रों के विसाय वस्तु की जानकारी दीजिए विसाय वस्तु या देखो कई बार क्या होता है हम प्रस्ण को समझ नहीं पाते तो सबसे पहला तो यह कि जब भी कोई प्रस्ण पूछा जाए उसको एकदम ध्यान स एकदम इत्मिनान से अपन को सुनना है बोलो या सुनो देखे अब अपन को याद रखना है सिंगहनपूर की गुफा में जो चीत्र बने जो रॉक मेंटिंग मिला है उसमें सब्जेक्ट मैंटर जो करता है या विसाय वस्तु को लिखे तो सबसे पहले जो प्रस्ण पूछ दूसरा हमको यहीं पर मिला है आपके लिए पहला सिडीनुमा मानों दूसरा आपको क्या मुखावटा लगाए मानों मुखावटा लगाए हुए मानों मतलब बोल सकते हैं मांस्प्र यूमांस आढ़ा है या तो उसके बाद हमको यहीं पे मिला क्या आखेट करते मानों आखेट करते मानों अखेट करते मानों मतलब बोल सकते हैं पर हंटिंग यूमन्स यह को याद रखना उसके बाद रखना है यही से हमको क्या मिल नहीं जितने चीज़े परस्वें प्रेस्ण को पूछा गया है तो क्या चार फैक्ट नहीं आपको और कुछ चीज़े आपन इसके बारे में पहले से जानते हूं उनसके लिए भिया पंडिल करें तो देखे भई सिंगानपुर की गुफा सबसे पहले तो यह्मारे लिए एक एतहासिक Istorical dai डूसरा आपकी लिए पूरा दात्विक आर्के लॉजीकल और तीसरा पर्ण को यह बोल सकते पूरा पसाण कालिन या फिर बोल सकते पसाण कालिन साक्षियों से समरीध्ध स्थाल समरीध्ध स्थाल री चार रही यह स्मरीध है प Reverandaj यह हमको लिखना है कि सिंगानपूर की गुफा एक एतिहासिक पुरा तात्विक पसांड कालिन समरिद्ध आपके लिए क्या है एक इस्थाल है जहां पर आपको सिधीनुमा मानों मुखवट लगा हुए मानों अखेट करते मानों मस्य कन्या इसमें सैल चीत्रों के रूप में मिला है चुकि आपके लिए चाटिस गड़ का खोजा गया पहला आपके लिए क्या है पसांड का लिन समर या फ़र्स टोने साइट ऑप छतिज गड़ है कुम से जगा सिंगहनपूर की गुफा और सिंगहनपूर की गुफा को ही हम लोग क्या बोलते हैं जी यह हमारे लिए 36 गड़का खोजा गया पहला पसान का लिनी स्थाल है पहला इस टोने साइड है और साथ में याद रखना है कि इसी को अपन क्या बोलते हैं 36 गड़का भीम बेटका अब याद रखना है भई जब कोई भी आपको नाउन आता है कोई भी आपके लिए संग्या होता है कोई भी दिया जाता है तो आपको याद रखना हमेशा जैसे बोलेंगे सिम्ला तो 36 गड़का सिम्ला बोले अगर मैं पार्ट को तो उसको डबल इन भटेट कॉमा इसको बोल रहे हैं अपन 36 गड़का भीम बेटका तो अपनको डबल इन बटेट कॉमा अब देखिए यह हमको इसमे पसांड का लिनिस्तल है जहां पर अब यह प्रस्ट में पूछा था विससे वस्तु सीडीनुमा मानों आखेट करते मानों मुखवटा लगाए हुए मानों मस्त यह करने आधी सैल चीतर रॉक पेंटिंग मिले हैं और इसे ही क्या बोला जाता है 36 गड़का भीम बेटका बो मर्मेड मिला था और यह आउसो कॉल्ड क्या बोलते हैं इसको भीम बेटका आप 36 गड़का बोलिए यह सोनो देखें हमको चीड़ों को ध्यान से सीखते सीखते चलना है ऐसा नहीं है कि सर अपन अंसर बस पढ़नी हम इसको कैसे फ्रेम करना इंपॉर्टेंट है तो जब त जब तक आप कोडियाई करोगे जब तक अपने जांगर का प्रयोग नहीं करोगे काम नहीं बनेगा थोड़ा अपनको हार्ड वर्किंग नेचर यहां पर होना पड़ेगा देखिए अगला अगला प्रशन क्या है बहुत ध्यान से हमको प्रशन को पढ़ने किन अधारों प कैसे संबंदित है तो भाई अगर मैं बोलूंगा कि मैं किसी के घर का दमांध हो या किसी के घर की बेटी मेरे यहां ही है तो हमारा क्या होता है साधी होता है कि नहीं तो साधी मतलब कोई नहीं कोई अगर मैं आपके घर में घुचा राजमाता सोनिया गांधी का फोटो दिख जाए मैं मतलब क्या समझूंगा आप ऐसे वाले हो करके अगर मैं आपके घर गए मोटा भाई का मिस्ता जी का फोटो दिख गया तो मैं समाझ जाओंगा कि आप किसको कमल को सपोर्ट करते हैं वैसे होता ही कि नहीं होता तो सेम अपन वही वाली बात कर रहे हैं कि हमको सबसे पहले बताना पड़ेगा कि जानकारी कौन-कौन सा हमको जानकारी मिलती है म슬व लिट्रेरी फॉर्म में दूसरा दूसरा पन क्या बोल सकते इसको पूरा तात्वि, हैं पूरा तात्विक रूप से देखोगे तो हमारे पस सबसे पहले TWO साहितितिक देख ले दिख तेख हमारे पस एक विछती था नाम था यात्रियों के राज गड़ को किया सलो सब्द से किया सलो इस सब्द से क्या किया था संबोधित किया था काम का हमारा यह नहीं है कि इस सब्द से संबोधित किया और काम का क्या है हमारे पास समराथ असोग जो एंपरर असोग है उसके द्वारा अनेक बौध्ध विहारों का अनेक बौध्ध विहा एक ऐसे टेडिक में चिक हो गया जी देखिए अगे बढ़े अब देखिए इसमें अगर हम देखेंगे सबसे पहले हमको याद रखना है मुद्राय मुद्राय मतलब याद रखना है अपन को को बोल रहे हैं अपन दूसरा दूसरा हमको मिला यहीं से सीला लेक तो यह सीला ले मुल्यवान मुद्राइ मिले हैं और लास्ट मैं याद रखना अपन को चांदी के भी शिखें अब देखें अगर बात करता हूं मैं किसका सम्मान ने सिखों का तो कहां से मिले हैं आपको a b c d कर लीजी और ज्यादा बेथर हो जाएगा A , B , B , A , C के जगह में फिर B लिख दो और दी तो देखो A से अकल तरह 200 बार विसके यद रखना पन को बार उसके बाद dough को विलासपूर लासपूर विलासापूर उसके बाद दी हमको मिले आहट्स्पकरण हो जाता क्रिकेट खेलते खेलते जब सी सी जाता है तो आ से याद रखने है अपन को आरंग, उसे याद रखने है अपन को उडेला और टीटी से याद रखने मेरे को यहाँ पर क्या तारापूर तो मेरे को यह तीनो तीनो चीज़ याद होने चीज़ बोलो या सोनो तो यह हमको याद रखने है साथ में याद रखने है अपन को चा थेस्स्रिप्षन हमको मिला चाहें आपके लिए रामगर की इस में हमारे लिए दो जगाई जी पहले जगा का नाम तो गै Junota और नहीं को पता है जोगी इमारा योगी मारा जरी हम सब को जाinis एक चीता यह वह सिकती प्राष्व नाट्पित का साल हुड़ का रही तो चना से जो सीला लेख मिला है जो रॉक है वह आपके लिए कोन सी भासा में भासा तो अगर भासा देखा जाए तो यह पाली भासा में है अगर diesem लेंगवेश की बात किया जाए लीपी की बात किया जाए तो लीपी हमारे लिह प्रह hey लीपी में ठीक आगे बढ़े क्या अब देखें यह अगर हम इसको आगे बढ़े रामगर की पहाड़ी तो यह हमको याद रखना भासा हमको याद रखने लीपी आगे बढ़े क्या अब देखें यह रामगर की पहाड़ी रामगर की पहाड़ी से हमको याद रखना यह जो आ जाएदात का related रहा होगा कोई देवदाथ और दूसरा देवदासी इसका नाम है सुतनुका अब देखे इसको अगर हमको दो नंबर में फ्रेम करना पड़ेगा यह हाला कि यह प्रस्ण आपको चांद नंबर में पूछा है लेकिन अगर यह प्रस्ण आपको दो नंबर में प पुरा तात्विक रूपों से होती है साहित्तिक रूप में वेन सौंग के ट्रेवो लोग या यात्रवरितान से यह पता चलता है कि समराट असोग या एंपरर असोग ने अनेग बहुत धा मोनेस्ट्रिस या बहुत विहारों का निर्मान करवाये था साथ में अगर आपके सिसकरी अरंग उडएल से मिला सकति और अब के लिए जोग relaxed नतक देवदतंगे देवदासि सुतनुका के प्रेम प्रसंग लाव अब फैर की जानकारी अब देखिे इसको अगर हम प्रेइम करें तो यह कैसे फ्रेंद होगा दिकिए भई सबसे पहले हम क्या agility में मौरियौ कि जानकारी साहितिक रूप से दूसरा पूरा तात्विक रूप से बच्चे ये बोलते हैं कि सर हम कहां पर अंडरलाइन करें मैं बता दिया हूं आपको कहां पराप्त हुए उसके बाद मौल्यावान मुद्रा हमको कहां से मिली हैं रापूर जिले राइपूर जिले से हैं जो हम आरंग देखे थे उडेला देखे थे तारापूर देखे थे वो सब के सब कहां से राइपूर अब देखे ये दो नमबर अगर मेर को इसी कोश्चन को इसी प्रश्ण को चान नमबर में क्या करना है डिलिवार करना है तो मैं किस प्रकार इसको क करूँगा देखिए तो हमको याद रख नहीं है सम्राट असोग वेन सौंग के नुसार सम्राट असोग द्वारा च्छतिस गड़ के आनेक इस्थानों पर बहुत धा मोनिस्टिस या बहुत द विहारों का निर्मान कर आया गया जोगी मारा के सिला लेक के नुसार देवदास पर हम कह सकते हैं कि 36 गड़ मौरिकाल से क्या था संबंदित था समझ आया जी प्रस्ण आपको दो नंबर में कैसे डील करने चार नंबर में कैसे डील करने ठीक आगे बड़े अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो मैं जरूर कहूंगा कि आप अगर मेरे साथ बनें वीडियो आपको अच्छा लगे तो जाते जाते एक कमेंट छोड़ते चोड़ते जाइएगा क्योंकि आपका एक कमेंट हमारे लिए इंपोर्टेंट होता है मैं तूरं देखता हूं तो तूरंद रिपलाई करता हूं ने तो दो दिन तीन बास जब भी आपको देख आपकी पढ़ाई नहीं रूपती अगर मैं आपको एक परसेंट भी help कर पाता हूँ आपको एक परसेंट भी contribute कर पाता हूँ मरे लिए अच्छा होता है चलिए आगे बढ़े क्या अब देखिए 36 गण में 7 वहन सत्ता के संबन में उपलब्ध साक्षियों का उल्ले की इसमें प्रस्णा को आपको डारेक्ट पूस्ट दिया गया है इसमें आपको पूछा गया कि कौन-कौन से हमको एविडेंस मिले देखिए हम इससे पहले क्या लिखे थे कि अगर हम जानकारी देखे थे या साँख्ष्य देखे थे दो उक्याइग हम कैसे क्या सकते हैं। सहित्तिक मतलब लिट्रेरी फर्म में और दूसरा दूसरा पन को याद रखने हैं यहां से पूरा ताच्विक पूरा तात्विक मतलब हम बोल सकते हैं आर्केलोजीकल फर्म में देखें अब देखें हमको सहितिक रूप में हमको कौन मिले यहां पर मिस्ट रखें एक सासक थे नाम थे इसका टॉल्मी टॉल्मी ने यह बताया है कि सात वहन जो सत्ता है सात वहन जो पावर है यह आपके लिए 36 गड़ में क्या था विश्त्रित था या तो सात वहन डाइनेस्टी का जो एक स्पांसन था वो कहां पर था आपके लिए 36 गड़ में आगे बढ़े के आप देखें पूरा तात्विक रूप से देखोगे तो आर्केलोजीकल फर्म में स रखना अपन को तो बी से याद रखना है अपन को क्या बालपूर एम से क्या याद रखना है अपन को मलहार बालपूर कहां पढ़ता है जी सकती में मलहार कहां पढ़ता है अपन को मलहार अपन को पढ़ता है बिलासपूर में और यहीं मलहार के बाज़ों में जगा पढ़ सटीए मल्हार मल्हार से याद रखना है को इसके मल्हार में आपके लिए क्या मिलते हैं MARG इसके याद रखना है अपनको फिलक और यह तीनो कि तीनो याद रखना है मैं चकर बेड़ से हमको याद gracna है यहां से हमको एक रोमन कालीन सिक्का मिला है रोमन कालीन जो रोम का एक आपके लिए कोईंस मिला है यह आपके लिए भारत और भारत और आपके लिए किसका रोम के अंतराष्टी वेपर अंतराष्टी वेपर मतलब बोर रहे हैं इंटरनेशनल है ट्रेड को बताता है यह उसका संकेतक है उसका सिंबल है कौन सा आपके लिए चोकर बेड़ा से जो आपको कोईंस मिला है आगे बढ़े क्या आपके लिए इतना इना अब देखिए अगला अग हमको यहां से सीला लेक भी मिला है सीला लेक रोक इंस्क्रिप्शन मिला है तो यह सीला लेक कहां से मिला है अपन को गुंजी से लेकिन देखिए प्रस्ण इसमें कितना नंबर पूछा था दो ही नंबर अब देखिए अपन इसको दो नंबर के बाद चान नंबर में कैसे ए एक रूलर वर्दत की जानकारी मिलती ही यह वर्दत अपने आयू को बढ़ाने के लिए या एज इंक्रिमेंट के लिए अपने एज को इंक्रिमेंट करने के लिए दो बार तू टाइम्स ब्राम्मिन को या ब्राम्हनों को क्या देता है को एक हजार गायों को क्या करते है डोनेट करता है एक हजार गाईों को दान तो यह आद मद हम पन को ठीक आप देखेगे उसके बाद याद किरारी पहले लिख लेज्द कि इसम्हें तैंब को बोलते है तो यहünk जाम ऑन्पर किरारी फिर में जो आपके लिए मिला यह आपके ली प्राकृत भासा में मिलाएं उसके बाद हैं कि हमने टोटल अगर सब्सक्राइब हो तो यह नंबर सकते 15 चीज़ों को क्या कर सकते हैं और सम ripping में बता सकते हैं ठीक है लेकिन हमको ज्यादा डीटेल नहीं बताना है हमको परस्ण दो नंबर में पूछा था तो दो नंबर के हिसाफ से चलने देखिए उसके बाद याद रखना हमको एक प्रतीमा मिला है कि स्टेचू मिला है तो हमको चतूर भूजी विश्नु प्रतीमा अच्वास मिला हमको भुड़ी हाँसे भुड़ी खार से तो यह अपन को याद करते-कते चलना है . अबदेखिया हमको यह सहात तो नंबर में करना हो तो कैसे करें है Aw Sun म 이 कह है लिखें 36 गट्टमया 5 14 जानकारी हमको जैसे कूंक्छन में लिखें ते क्या लिखेंगे पूरा ताचुद देखें आप एक पटरन को नंबर आप टाइम रिपीट करोगे तो आपको चीजे बहतर डंग से याद होगी और ज्यादा कंसाइज हो कि यहां वर्दतकी जानकारी मिलती है जहां वह अपने एज इंक्रिमेंट की लिए या वाईयू को बढ़ाने की लिए टूटैंस क्या किया था आपके लिए हम चीजों को हमको कीवल कितने नमबर में पुछा तो दो नमबर अब देखे इसी प्रश्रस्ण को अगर मेरे को चार नमबर में पूछेगा तो मैं कैसे लिखूँगा अब मेरे पास ये चीजे हैं तो मैं सिलालेख के बारे में थोड़ा सा बता दूँगा गुंजी से प्राप्त सिलालेख के अनुसार से साथ वहन कालिन सासक वर्दत ने अपने आयू को बढ़ाने के लिए दो बाद हरजार गायों को दान दिया पहला एवं किरारिष से जो काष्ट इस्तंबल लेक प्राप्त हुए जो आपके लिए प्राकरित भासा में लिखे हुए आपके लिए ब्रामी लिपी में लिखे गाए हैं और यह हमको याद रखना आपके लिए क्या क्या बोलता है इसमें टोटल 349 वर्ड मिले हैं और अभर चीजों को थोड़ा थोड़ा बता सकते हैं तो यह अगर हम इसी को क्या करें थोड़ा सा और इलिब्रेट करें यह इस प्रतिमा की सबसे खास बात यह है कि अगर कोई फोर आंड आपके लिए क्या है विष्णु जी का कोई स्टेचू है या चेतुर्भु जी विष्णु प्रतिमा है तो भारत का सबसे प्राचिंतम है ओल्डेस्ट आपके लिए क्या है कोई स्टेचू है जिसमें क्या लिखाए अभी ले क्या इंस्क्रिप्शन मिला है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक अगला अगला प्रशना हम देख रहे हम कीन अधार यह मौर्यकाल ने हमारे लिए अब देखे हैं यह भी अब देखे पूझ रहे है आरंग से प्राप्त तामर परीड के बारे में जानकारी दिजिए देखे राश्री तूले गुल्येंगं इसकी जान गारी ढूल से प्राप्त ताम्रपत्रां बहुत ध्यान से समझे है अरुंत देखिए ध्यान से सबसे पहले तो हमको याद रखना हैं राश्री तूले यह 36 गड़ का सबसे प्राचीनता छेत्री राजवन से मतलब इट इस दा ओल्डेश्ट डाइनेस्टी ऑफ 36 गड़ कोल्ड रासरी तूले कुल डाइनेस्टी ठीक है अब देखें इस राजवन्स की जानकारी अगर इसकी जानकारी देखा जाए तो हमारे पास एक सासक्त इसी बिलती है आप 6 सासकों की जानकारी मिलती है और यह अपने माता पिता के स्मृति में अपने माता पिता के स्मृति में इन दे मेमोरी आफ या हर पारेंट्स या इस पारेंट्स बोल सकते हैं तो यह अपने क्या बोलते हैं माता पिता के इस स्मृति में क्या करता आपके लिए भट पल्ली या भट पाली का पहले के किताब क्या लिखते हैं भट पाली का बोलते हैं अभी के किताब भट पल्ली लि यह दोनों जो आपके लिए लोग थे इनको क्या किया थे वो दान दिये थे यह आपको दो नंबर अगर यही कोस्चन आपको चान नंबर में पूछा यहां तो आपके लिए दो नंबर के लिए इतना हो जाए चान नंबर में हम और चीजे बताएंगे यह जो भीमसेन का आपक समूज औगर यहका राजवन्थ चला रहा है इसका सीधा सीधा मतलब यह होता है कि वह उनके अधिन थे तो इतिहासकर यह बताते हैं कि आपके लिए जो राश्री तुल्ले वंस वाले हैं कि इनके जिन धों ऊदिन गुपतो के अधिन अब हमको पहले से पता है कि इसमस्ने सासक है 6 आप जो चार नंबर वाले हैं दो नंबर में तो अपन उत्ना को लिखेंगे चल जाएगे इसमें अब अपन पूर अच्छे सासकों को बता दिए सबसे पहले हमको बताना है कि यहां पर पहले टॉप में लिखा है सूरिया सूरा तो सूरिया सूरा दूसरा में हमको लिखा है दैत प्रथम उसके बाद लिखा है अपन को विभीशन विभीशन अब लिखो देखो यह विभीशन दौनों के बीच में अपन को एक और राजा का नाम लिग देना है तो हम को ये छह राजाओं की जानकारी मिलती है जो कि जो सूरिया सूरा जो है इसका नाम सबसे टॉप में है तो इसी के नाम पे इस राजवंस को सूरा राजवंस भी बोला जाते हैं अब देखें इसको अगर अपन फ्रेम करें तो कैसे करेंगे देखें सबसे पहले आरंग तामरपत्र के अधार पे राश्री तुल्य कूल वंस की जानकारी कि हमको क्या होती ही प्राप्त होती जिसमें भीम संद्विती के आरंग तामरपत्र से होती जिसमें टोटल कितने छह साथ है तो जितने इन्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं हम उसको क्या कर दी अंडर लाइन उसके बाद यहां अपने मातप पिता के इस्मृति में दो लोग कौन थे हरी स्वामी और बदपा स्वामी नामक ब्रह्मनों को भट्ट पली या भट्ट पाली का नामक गाउं को क्या किया था दान दिया या डोनिशन दिया था इसका उल्लेक मिलता है हम इसी तामरपत्र में इसी कॉपर प्लेट में देखे दे कि 182 या 282 गुप्त सम्वत उल्लेखित है इससे माइनी बोर्णों इतिहास कारण उमान लगाते हैं कि यह जो राजवन से गुप्तों के क्या रहा होगा अधीन रहा के कारण इस राजवन को सूरिया सूरा राजवन भी बोलते हैं बोलो या सुनो तो यह था आपके लिए दो नंबर में पूछे गत इतना चान नंबर में पूछे गतो ऐसा अपनको थोड़ा सा पैटरन को सीखते सीखते चलना है कि कि इस प्रकार चीजे हमारे लिए साथ में अपन जो कॉमा लगा है वो कहां कहां पर लगा तो एक लाइन में दो बार और दो र तथा द बार एवाम और नहीं यूज कर सकते एक बार बोलेंगे अपन वहीं पे तथा दूसरे में एवं और तिसरम बोलेंगे और तो अगर हम ऐसे चीजों को क्या करते रहेंगे के बाद दूसरा दूसरे के बाद तिसरा जब तक फूली स्टॉप ना है तब तक कोई भी अपन संबंध वाचक जो आपके लिए सब्द र अगला क्या लिखा है हमको यहां से ध्यान से पढ़िए पहले प्रस्ट सरवपूरी सासक प्रसन्न मात्र की उपलब्दियों का विवरंदित यह देखे आपको जब 36 गड़के आपके लिए इतिहास से प्रश्ण आएगा तो यह तो बात ता है चाहे आपको एंसेंट पूछे जब आपको प्रश्ण पूछेगा तोशी सासक के बारे में तो पूछेगा तो आपको अगर यह सवाल को डिल करना होगा कैसे करेंगा प्रसन्न मातर सभसे पहले तो यह बोल दिया हुआ अंजिए तो यह आपके लिए सरभपूरी शासक है इसके इगर अचीवमेंट को देखा जाए उपकिस की उपलबधियों को देखा जाए तो यह आदमी दो काम किया है अब देखी पहला काम क्या किया है यह अपने नाम पर सहर बसाया अपने नाम पर सहर बस आया अचीवमेंट पूछ रहा है तो जो बड़ा काम हुआ है उसको बताएंगे नहीं सर साधी उदीकिये हैं लईका हुआ यह आपके लिए अचीवमेंट का काम नहीं है बाद में पता चलता है किसकी दो साधिया हुई है एक रानी जो है देवरानी को बनाती है दूस मत्रती को बढ़ाने के लिए वह आपके लिए काम का है ठीक है तो देखे यह अपने नाम पर Dragic शहर घूस आता है इसी तेशार क抑न क्या बोलते है प्रसंशनफूर को दूसरा अपन को याद रखना यहां यह क्या किया था एक आपके लिए संकर जी को समर्पित मंदिर है इस मंदिर की सबसे खास बात ये यह 36 गड़ का सबसे पुराना मंदिर है 36 गड़ का सबसे प्राचीन मंदिर है यह खोजा गया था हमारे लिए 1987 में पुराता तोई भाग के द्वारा उससे पहले यह आपके लिए एक नदी है नदी का नाम है मनियारी नदी इस मनियारी नदी के तट पर है बैंक कॉन सीटी है आपके लिए मनियारी रिवर का आपके लिए कौन सा ओल्डेस्ट आपके लिए टेंपल ऑफ छतिस गड़ कॉल्ड देवरानी जेठानी और यह कहां पर आपके लिए ताला गाओं ताला गाओं कहां पड़ता है बिला बिलासपूर में अब देखिए अब इसके बारे में क्या बता रहा है यह बता रहा है कि अगर यह प्रसन्नपूर सहर को बनाया है यह देवरानी जेठानी मंदिर को बनाया है तो हम यह बोल सकते हैं कि हमारे लिए कला इस्थापत्य प्रेमी कला इस्थापत्य प्रेमी यह इसी बोल सकते हैं कि आर्ट आर्किट आपको स्वन्न सिक्खा कहा से मिला है है अपनको सिर्पूर से तो अगर कोई व्यक्ति स्वन्न सिक्खा चला से आज की टाइम में दोग देखोगे आपको क्या मिलता है लोहा का सिक्का जब लोहा का सिक्का मिलता है तो लोहा का सिक्का क्या बताता है कि लोहा आज की टाइम में जो आयरन है वो कहीं पर भी पड़ा होता है जब कोई राजा जो है अपने टाइम में गोल्ड क्वाइन जो जो राजा था यह आपके लिए क्या था समरिध्ध था यह जो राजा था यह क्या था वैभवी था समरिध्ध मतलब होता आपके लिए प्रॉस्पेरेटी और यह वैभव मतलब यह सकते हैं कि यह गुलोरियस हमारे पास क्या था सासक्ता करके आप देखे उसके बाद क्या किय इसके जो coins मिले हैं और इसके जो coins मिले हैं इनका यह आमको तीन जगह से मिले हैं एक आपको मिलता है कहां पर आपके लिए महाराश्टा से दूसरा मिलता है 36 गड़ से तीसरा मिलता है अपनको कहां से उडिसा महाराश्ट में जगह है आपके लिए कौन सा चांदा उसके बाद 36 गड़ में तो मिला ही है और उडिसा में हमको मिला है कटक में अब देखो जी कोई ऐसा राजवन्स में एक ऐसा राजा है कोई ऐसा डाइनेस्टी में कोई ऐसा रूलर है जिसका जो आपके लिए coins है दूसरे दूसरे जगह से मिलता है मतलब है इसके राजविस्तार का या इसका एक्स्टेंसिवनेस ऑफिस स्टेट उसको बताता है तो हमको इसको देखते देखते चलना है तो हम क्या बोल सकते हैं आप देखिए यह हमारे लिए कि विस्तारवादी सासक है विस्तारवादी स सबस्क्राइब नहीं तो जब तक थोड़ेंगे नहीं तब भई छोड़ने के लिए भी तो आपको फोड़ना पड़ेगा तभी चोड़ने के लिए आजके बात में इसको नहीं पढ़ूंगा क्योंकि आप पहले से क्या सेलेक्सल लेके बैठ लिये रहोगे तो यह आपन को याद रखने तो देखिए अगर मैं इसका इंट्रोडक्शन देता हूं तो कैसे बोलूंगा सरभपूरी सासक प्रसंड मात्रा सरभपूरियों में सबसे समरीद समरीद धारुवादी Expantionist महत्वकांची MB स्थार्मिक संइष्न अब देखिए यह आपके लिए राजवंस है इस राजवंस के बारे में तो धार्मिक रूप से समिशना या फिर रिलीजियस टॉल्रेंस आपके लिए क्या है एक डानेस्टी एक राजवन से धार्मिक समिशना है कला इस्थापत्य प्रेमी आर्किटेक्ट्चर लवर है और यह अपने नाम पे सहर बस आता है प्रसन्यपूर कोई से नदी के किनारे निडिला नदी के किनारे जिसको आज वर्तमान में हम बोलते हैं लीलागर रदी यह करवाया और इसको क्या बनाता है अपनी राजधानी अब देखें इन्होंने सरब पूर्यों में स्वरवाधिक सोणने सिक्कों का प्रसलन करा है जो इनके समरिद्धिय और वैभव का क्य उन्हें सब इस स्टेट उसका क्या सिंबल है तो हम किसी भी राजध को बताया भी अपन जाजल्य को भी देखेंगे बाद में हमारे पास और सासक भी आएंगे विंबा जी भोशला को देखेंगे तो जब हमको ऐसा कोई चीजे पूछता है तो हम उनको थोड़ा सा ध्यान किस सब्द को कैसे प्रयोग करें इस सब्द को कैसे उस कर सकते हैं अगर हमको यह इसकिल समझ आ गया तो वह हमको नंबर देने में क्या हो जाएगा मजबूर बोलो या सुनो ठीक आगे पढ़े क्या आपको चीजे कैसे लग रही है एक बार यह कमेंड करके बताएं एक बार जब भी किसी भी राजा के बारे में पूछा जाता है तो सबसे पहले हम को देखना है कि क्या वो किसी सहर का निर्मान करवाया है क्या नहीं वो कोई बड़ी उपाधी धारन किया है क्या नहीं या किया है कि नहीं तो पहले उसको देखना पड़ता है कि उसका राज्यविस्ता करते थे साथ में जो वैशनों आपके लिए थे जो आपके लिए स्याव धर्मा के मानने वाले थे किसी के उपर उन्होंने प्रहार नहीं किया कि आप इसको नहीं कर सकते करके वो बोले जिसको जो मानने माने लेकिन जो बहुत धर्म को मानेगा मैं उसको ज्यादा आगे बढ़ाते बढ़ाते चलूँगा ऐसा होता है कि ने तो यही तो religious tolerance है यही तो धार्मिक समझनता है इसलिए तो भारत है उसमें आप देखो कि सब धर्म के सब सब्सम्रदाय के लोग क्या है एक सांथ इग्जिष्ट करते एक सांथ अस्थिथ्व में और किसी को किसी से कोई दिख्कत नहीं करके ठीक किया तो देखे इनहों ने पहली बार क्या किया था संकल कोसला धी पती इसका क्या किया था उपाधी धारन किया तौ कोसला दिपती आप ये बोल रहा है संपूर्ण कोसल तो उस टाइम में कोसल में दो तिन जगा आते थे पहले अपन को याद रखने मैकल परवत दूसरा जो आपके लिए 36 गड़ों मध्य प्रदेश में फैला है दूसरा दूसरा अपन को ले ले 36 गड़ जो अभी है और तीसर 36 गड़ का पहला राजवन सां parameter गए जिसने 36 को कोसल सब्धर क्यaurais क्योंकि अपने आपको क्या बोला है को सला दिपती मतलब कोसल वर्ड बोला है 36 गड़ के लिए इससे पहले हम जितने पढ़ते आते हैं चाहे वो आपके लिए मौरिया में पढ़े हैं चाहे आपन किस में पढ़े रमायन में पढ़े महाभारत काल में पढ़े हम हर देगा क्या पढ़ते हैं दक्षिन कोसल दक्षिन कोसल दक्षिन कोस श्हकिन्हों सब्ण करने वाले यह पहले राजवनस में चत्रीज़ को partie में से는 ने इनके जो काल को आपके लिए पांडू वन्स का उतकर्स काल माना जाता है उतकर्स काल मतलब हेडे और या फिर इमर्जिंग इर पांडू डैनेस्ट्री बोला जाता है इनके टाइम को कि इसको महाक्तिव तीवार देखिए अगर आपन इसको चाहें थोड़ा और अलग तर स्राज य विश्थार की जानकारी हमको स्यны जगास है पहला राज्जिम दूसरा अर्टी स्राभालों तिन अलग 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 कि hamerah तर मिले लेकिन हमको शापन केवल और 2AL मिपूछा इतना हमारे लिए अब देखिए कोई नया सासक है कोई नया टाइटल लेके आया है मतलब एक innovative है, पहले तो महत्वकांची लिखेंगे, महत्वकांची इसलिए लिखेंगे, क्योंकि कोई भी आदम in ambitious नहीं Augusts नहीं होगे, तो क्या आप तयारी करोगे क्या नहीं, तो आपको पहले ambitious होणा पड़ेगे, महत्वकांची होणा पड़ेगा, दूसरा, यह अपना र अगर अपन इसी को बोलेंगे तो पंडु अंसी सासक महासे तीवर्दे एक महत्वकांची MBCS, दूसरा विस्तारवादी एक्सपेंसिनिस्ट, तिसरा नवाचारी मतलम इनोवेटिव, आपके लिए क्या है रूलर है, इन्हों ने सकल कोसलाधी पती की उपादी धारण किया, अपना राजविस्तार मैकल 36 गड़ा उर्थकल सभी 6 रूपे किया है, इसकी जानकारी हमको राजीम बालोद बोंडा तामर पत्रों से होती है, इसके सासनकाल को पांडु सत्तका उतकर सकाल या हेडे और पांडु डाइनेस्टी बोला जाता है, अगर हम चीजों के ऐसे बह अगले प्रशन के लिए और ये प्रशन जो है आपके लिए 15 नंबर का हर वाय से 15 नंबर के प्रशन के लिए बहुत इंपोर्टेंट होते हैं कि इसको डिल कैसे किया जा, अब सबसे पहले तो हम यह देखे कि अगर हमको इंसेंट हिस्टी से अगर कोश्चन आता है तो कितन लाग वण से हो पांडू वण से आपको 15-15 नंबर के कोश्चन है यह ऐसा राजवन से जहांसे दो नंबर के, 4 नंबर के, 8 नंबर के और 15 नंबर के सभी प्रकार के प्रशन बन रहे हैं और यह तीसरा राजवन से जो 36 गड़ कही है जिसे अपन बोलते है सरभ पूरी राज वंज ये सरभफूरू राजवंस से भी आपको प्रषण कितने नंबर के 15 नंबर के पूछा जा सकते हैं अगर आप बात करते हो रास्टरी तुल्ले कुल्ले वंज का तो वह आपको चार नंबर तक ही पूछा जा सकते हैं परवद द्वाराक वंज को भी देखोगे तो वह प इतिहास पर एक निबन लिखे तो सबसे पहले तो याद रखना कि पांडू जो है जो खुद को क्या करते थे पांडवों के वनसज मानते थे दूसरा हमको इस राजवन्स की जो जानकारी है यह जानकारी हमको कहां से मिलती है उद्दयान से उद्दयान नाम का हमारे पास क्या था एक रूलर था इसका कालंजर या कालिंजर बोलते हैं उसी को इसका एक अभिलेख मिला है इस अभिलेख के अनुसार जो आपके लिए भाक फॉंडर भी वाना जाता है अभर तो आंगे चलना है कि इसमें अगर आपन आगे आए तो यह 36 उन forgal को कोसल का मतलब इससे पहले आपन देखते थे जब रमायन व soils देखे थे तो वहां वहां आपन देखे थे कि शाटीस गड को कोसल नहीं बोला गया था जबकि दक्षिन कोसल बोला गया था यहां इस पस्ट हमारे पास एक सासक आएंगे जो अभी पिछले टाइम अपन पढ़े थे उसको जिसका नाम है आपके लिए तीवर देवाई सकल कोशला धीपती की उपादीधारन करता है सकल कोशला धीपती अगर कोई आदमी ब से पहले अगर देखे तो यह क्या थे अगर देखा जाता यह ब्राम हने मतले वायसनिजम को और सिय उसके रखना आगर यह वैशनो जी को क्या करते थे घरप लो करते थे उसके अनुआई पोधित करते थे अगर यहां पर देखा जाए तो हमारे पास तो यह हमारे पास क्या कुछ बेसिक स्ट्रक्चर है जिसमें आपने इसको क्या कर सकते शुरुआत तो देखे पहला पैर हम यह बताएंगे कि यह जो सिर्पूर के पंडू बंस है वो कौन है जब आपको ऐसे 15 नंबर के प्रश्ण पूछता है तो थोड़ा सा दिमाग में पहले से आपके लिए क्या हो एक फ्लोचाट बना हूं कि हमको कौन कौन से चीजों को कैसे कैसे लिखने अगर हम इसको टोटल आठ पैरा ले ले आठ पैरा में क्या कर वंसावली पढ़ने बंसावली आपको नाम नाम्सावली को बॉत्धयन के बात करते हैं नंबराज पॉत्रहों को दूसरा को नाम है हमारेकंते अगरए गात करते हैं पाराइस फ्लिए जंशका क्यों आभान दूसरे को यह नहींूस। भावदेवरान के श्री तो वो खुद क्या बनते हैं राजया बनते हैं दोनों को क्या बना देते हैं आपके लिए मंदला धी पती देखिए मैं आपको इसको एक फ्लो चॉट से दिखा देता हूं देखिए समय के दिखे सबसे पहले याद रखना अगर बात करें संस्थापक भी उसकी जानकारी सी मिली थी कालंजर विलेक से उसके बाद आते इंद्रबल ईंद्रबल जो है आपके लिए वास्तविक्थं स्थापक माना ज्याते तो यह आदमी अपने नाम सहर बसाया था जिसे वो खुद का इंद्रपूर मतलब क्या वर्तमान जो खरा गई अगर कोई सासक जो है कोई मंदिर को बनवाया है या पी किसी सहर को बनवाया है इसका मतलब क्या है वो कल्ला इस्थापत्य प्रेमी आर्खिटेक्चर लवर आपके लिए क्या है रूलर है अब देखे भी लेक से मिलती है एक महासमूंदा भी लेक और दूसरा आपके लिए कहुँआ ताला भी लेक इसके तीन पुत्र थे पहले का नाम था नन्ना राजप्रथम यह उसका क्या बना अगला उत्राधिकारी उत्राधिकारी मतलब इसका सक्सेसर बनाएं दूसरा आपन को याद खरोष्तिर लेग इसके हिसाब से हमको यह जानकारी मिलता है कि आपके लिए कौन नन्ना राजप्रथम यह अगला सासक बनते हैं अगर मालों इसको पहला लिया इसको मैं दूसरा लिया इसको मैं तीसरा सासक ले रहा हूं तो यह क्या किया इसके दोनों भाईयों की बिच अप उनको भी राज पावल UM is इसको क्या करते हैं यह थोड़ा सा धिमारा रहता है मंडला-धी-पती न्युक्त कर देता है मंडला-धी-पती कि तू भी बण जा भाई मेरा मंडा-धी-पती मतलब मैं राष्ठपती बन गया हूँ और तुम क्या बन जाओं मेरे लिए आपके लिए वह बन जाओं करके टो ये थोड़ा दिमाग लगाता है कि मैंストल्ब् century marvelous मंधिर लच्मनेश्वर महाद्यों मंदिर का निर्मान किसके द्वारा करवाए गया था आपके लिए इसान द्यों लेकिन इस लच्मनेश्वर महाद्यों मंदिर में जो आपके लिए सिवलिंग है उस सिवलिंग का इस्थापना भगवान लच्मन द्वारा अपने हातों से किया गया अगला याद रखनापन को भाउध देवराण के स्री इसका हमको क्या मिला है भांडक सीला लेक मिला है भांडक सीला लेक के हिसाब से यह भांडक या भांडक छेत्र का क्या रहता आपके लिए मंडला धीपती आगे बढ़े क्या अब देखें अब हमारे पास पहला दूसरा तीसरा चौन Kumarा सासा काएगा अब देखे और देखें हमारे पास कि हानँ बताने को लिखने को बहुत ज्यादा है नहीं क्योंकि हमारे पास लिमिटेड पूछ रहा है मतलब हम मैक्स टू मैक्स बाइस से पच्चिस लाइन लिख सकते हैं उससे जादा नहीं अब देखें हमारे पास है तीवर देव यह पाधी धारन करता यही वेक्ति है जो बोलता है तीन कौपर प्लेट है पहला है आपके लिए कौन सा राजीम दूसरा है कौन सा बुन्डा और तीसरा है उसको जानकारी मिलता है अपना जो राझ्यीव श्टार है 36 गड़ के सब्सक्राइब जो कोसल सब्दा है वो कोसल में अलग-अलग है एक आपके लिए पूरा मैकल छेत रहता है दूसरा आपके लिए 36 गड़ आता है और तीसरा तीसरा अपन देखेंगे तो उतकल का भी कुछ हिस्सा इसमें सामील है तो यह अपन को याद रखने है ठी तीवर दियो अब देखें तीवर दियो इसके बाद अगला इसका उत्रा ही यह इसकी को चला गया इस memorial लेकिन और नी संतान था पूत्र के पूत्र का नाम है हर्थ गुप्त यह हर्थ में क्या किया? था MMS तो याद रखना यहां पर मगध हैं मगध के मोखरीवन्स के मगध के मोखरीवन्स के सूर्यắt देव वर्मा कि म्यें कितरीस क्या इन्होंने विवाग किया इनके उनका ही नाम चाहि ठाल रानी वाष्ठ देवी तो हमको यह याद रखना है जी आ लग कि अब देखिए अगला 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 हरस्व गुप्त का फुत्र को न है आप के है यहां पर पढ़ना पड़ेगा किनको जी सटरे घूर पढ़ना पड़ेगा यहां राणीवाश्चरा देवी को यहीए आपके लिए हर्व्त हर्व कि पत्wnी हैं हर्व की पत्नी इनकी पतनी हैं आपके लिए राणी वास्ट्र देवी यह वास्ट्र हें भी है बाशी जो आपके रुप्त की नु हँ bạn कृृत करती चाहिएub मृमृ gen तुल conventions future यह पहला इटो निर्मित मंदिर का निर्माण करवाती हैं किसके लिए अपने फसी के लिए और इसी जो आपके लिए च्छतित गड़िका पहला इटो मंदिर था कहां बाना था सिर्पूर में इसी को आज में हम लोग लच्मन मंदिर सिरपूर बोलते हैं या आपके लिए लाल इटो निर्मीत था अब यह आपके लिए कौन से सैलीम बना था जी नागर सैली में बना था अब देखिए चुकि यह 36 गड़ का पहला क्या बोला हूं मैं आपको लाल इटो निर्मीत मंदिर है तो 36 गड बूम नहीं था अभी आप देखोगे एक बच्चे को बहुत सस्ते में और कई अलग अलग कोचिंगा सब फ्री में कंटेंट डाल रहे हैं अगर बच्चा इमानदारी से सिद्धा से पढ़ूंग अभी बोलेगा तो उसको बहुत सारे कंटेंट और बहुत सारे गाइडेंस इसलिए इसको क्या बोलते हैं 36 गड़ का मंदिर निर्मानकाल मंदिर निर्मानकाल माना जाता है ठीक है तो यह आपको यह वर्ड इंपोर्टेंट है आपके लिए अपन जब इसको अंसर करेंगे तो इसको अपन को क्या करेंगे फ्रेम उसके बाद आते हैं मारे पास बाला है तो यहाद रखना है मेरे को बालार्जुन कोरामि भच्पन से तो इसका नाम क्या आपके लिए महासीव महासी गुप्त बालार्जुन अब देख बालारजुन के कुछ अपन कारिया देख लेते हैं तो यह इस थापत class कला प्रेमिस आ सकता इस्थापत ये कला प्रेमिस आ सकता तो ये क्या करता है सबसे पहले सिर्पूर सिर्पूर में दो सिव मंदिर का निर्मान करवाता है दो सिव मंदिर का पहले का नाम है आपके लिए क्या गंधेश्वर गंधेश्वर महादेव बोलते हैं पन और दूसरा दूसरे का नाम हैं हमारे लिए क्या बालेश्वर महादेव है उसके बाद एक जगह है हमारे लिए कुन सब पलारी पलारी कहां पढ़ता हैं बनको बलावदा पजार में सिर्पूर कहां पढ़ता हैं महासमुन में यहां हमारे पास है सिध्धेश्वर महादेव अगर आप जाओगे कहां पर खरोद में तो खरोद में हमारे पास क्या है आपके लिए अंडल देवल मंदिर अंडल देवर सीव मंदिर ये भी एक सीव मंदिर है और ये भी क्या है हमारे लिए महाद्यया इसको अगला अग्ला यहां से हमारे पास加श्व देखें आपके लिए उसके बाद अपन को याद रखना यहाँ अगला है आपके लिए सिर्पूर, सिर्पूर में क्या करता है ये विष्णु मंदिर का काम, अभी जो रानी वाष्टा देवी में पढ़े थे ना, वो मंदिर के काम को पूरा नहीं करवाई रहती, तो पूरा कौन कराते हैं, तो सिर्पूर में विष्णु मंदिर का कार्य प गाल्पूर से अगर कोई साथक क्या करता है एक समरिद्ध साथक और यह आपको एपन को यह बंसकता है की आपके बोल सकते हैं कि आपके लिए आर्खिटेक्ट्च्र लवर आट लवर था यह अपन को बोल सकते दूसरा ओने लोग मानते तो विश्णु मंदिर का काम तो पूर्ण कराता है लेकिन साथ में विश्णुमंदिर का भी निर्मान करा मतलब यह धार्मिक सहुष्णस आ सकता और इसी के टाइम पे हमारे पास छैसो 639 इसमें हमारे पास क्या आता है एक जहन आदमी आता है नाम है उसी का वेन सौंग यह वेन सौंग जब आता है तो स्रीयूंकी के अनुसार से अगर आप देखोगे तो महासिवगुप्त बालरजुन्य बहुं सारे बहुत विहारों का मतलब बहुत सारे बहुत धाप के लिए मोनेस्ट्रिस का क्या करवाया था यहां पे निर्मान कराया था और यह भी बोला है कि यह एसी किताब से जानकारी मिलता है कि बहुत सारे जो जैन इस मारक है जैन मोनोमेंट है इसको भी क्या कर रहा है सनरक्षित करवाया या रिजव कर रहा है अब देखें इस सब चीज ने क्यों बता रहो है ये सब चीज बताने का मेरा कारण ये है कि आप देखोगे कि एक ही आदमी आपके लिए सीव मंदिर बन वा रहा है वही आदमी आपके लिए विश्णु मंदिर का काम भी पूर्ण करवा रहा है और वही आदमी क्या कर रहा है जैनिस मारकों को सरक्षित करवा रहा है रिजर् कि द्वाराइट किया रहता है या यूनिवर्स निर्मान बढ़ता है तो यह हम यहां से बता सकते हैं कि यह हमारे लिए का धार्मिक सनेश्ष्ण सासक था अब जैघे इतना सारा चीज़ एका 1 निर्मान हुआ है इसलिए इसके टाइं को क्या बोला जाता है 36 गण में आपके लिए इस मारक मतलब मोनुमेंट इस मारक निर्मान का का इस मारक निर्मान का का अब देखिए यह आदमी अब जब अपना राजपाट चालू किया था तो उस टाइम में पैचा था 595 से लेकर 655 इस वी इसका क्या है आपके लिए रूलिंग टाइम पिरेड है या फिर इसका सासनकाल है एक वेक्ति 60 साल रहा है इतने सारे काम करवाया है तो इसी के टाइम को ही बोला जाता है 36 गड़ के इतिहास का स्वन यूग या गोल्डन एरा ऑफ हिस्ट्री ऑफ 36 गड़ बोला जाता है किसके टाइम को महा सिगुप्त बाला जुन के बारे महा सिगुप्त बाला जुन आपको दो नंबर चान नंबर में अलग से पूछ सकता है और पेपर एक आध बड़ टाफ हुआ तो यह आपको आठ नंबर में इंडिविजुल भी देदेगा तो अपन को ऐसे थोड़ा उसको देख के सोच के आपको क्या करना है प्रिपेर करन आप देखिए अगर इस राजवंस को मैं डील करूँत कैसे देखिए पहले दो नंबर में मैंने क्या बोला था पंडुवंस के सासक स्वयम को पंडवो की क्या मानते थे वंसाज मानते थे 36 गड़ का पहला छेत्री राजवंस जीन्होंने 36 गड़ को क्या कहा कोसल तो अंड फाउंडर था यह ब्राम्हन राजवंस था एक ब्राम्हन डाइनेस्टी थी इनकी जो लैंग्वेस्थीन की जो भासा है वो क्या सी संक्रित दी इनका जो टाइटल था उपाधी था परम भागवत या परम आपके लिए महसवर्थ आप देखिए इस राजवंस में अन्य ज जानकारी मिलता है कि सिर्पूर में इन्होंने लच्मन मंदिर का काम पूर्ण करवाया जिस लच्मन मंदिर का काम किसने चालू करवाय था इनकी मा था वाश्टर देवीद्वारा ठीक है यह समझ आ रहा है आपको अगर चीजी अच्छी लग रही हो तब मेरे को एक लाइक कमेंट करके जाएगा कि कोमल सेर आपका क्लास कैसे था करके देखे अगला अब अपन चालू करते हैं कि इस राजवन्स में कुछ आपके लिए सासकों की उपलब्धियों यह आपको प्रश्ण अलग से और पूछ सकता है आठ नमबर में कि पांडू वंसी सासकों की इन्दरपूर तो देखो वह लॉजिकल होना चीए कि आप जो चीज लिख रहे हो वह उस रूलर को सूट कर रहा है कि नहीं अपन बोल दिये कि सर अपन वेजिटेरियान है उसके बाद आपको क्या हो रहा है चीकन मर रहा है उसका खुसबू भी आ रहे सरोत मेरे को अच्छ लग तो दो चीज क्या हो गया contradiction हो गया दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गया तो ऐसे नहीं करना पहले हमको देखना है कि क्या काम किया उसके हिसाब से हम बताएं कि क्या था यह कला इस्थापत्य प्रेमिस सासर उसके बाद याद रखना नन्नाराज प्रथा यह दब कांछी मतलब MBC विस्तारवादी मतलब expansionist क्यों है यह विस्तारवादी क्यों है क्यों कि यह शकल को अधी पती का क्या किया था उपाधी धारन किया था बोलो यह सोनौ और इसके सासानकाल को ही क्या बोले थे पांडू सत्ता का उतकर्स्काल या हेडे या emerging era of pandu ।कां अगला हम पढ़े थे नन नरा जुती हम बोले थे कि ये चाइड़िस्थ है निसंतान थे और इनके मृत्यू के पास चाथ इनके चाचा चंद्रगुप्त को क्या बनाया था पंडू वंस का सासक बने चंद्रगुप्त ये क्या था इनके जानकारी हमको सिर्पूर सिला लेक्स ऊपंड़ा ती जिनके नू साथ हर्सगुप्त के इसके उत्र दिकारी और हर्सगुप्त आप धेखें हर्सगुप्त मगत के मौकरिम्स के सूर्यदेवर मकिपूत्री राणी वास्ट्रा से इनका क्या होता है विजबा उसके बाद अलग से हम पढ़े थे रानी वास्ट्रा देवी को इन्हों ने अपने पती हर्थ गुपत की स्मृति में 36 गड़ का पहला लाल इटो निर्मित मंदिर बनाया था दफर्स्ट रेड आपके लिए ब्रेक मीड आपके लिए टेंपल का निर्मान हुआ था मैं सैली बताया था आपको नागर सैली आप देखे यह जो करवा अपन को किसको बालर्जुन को बालर्जुन के बारे में हम यह बोल सकते हैं महत्वकांची सा सकता लोक का लियान कारी मतलब यह खुद तो एक धर्म को मानता है लेकिन दूसरे धर्मों को भी क्या कर रहे है प्रमोट कर रहे है और यह प्रजा ही तैसी था कला इस्था पत्य पलारी में शिद्धेश्वर महादेव खरवद में अंडल देवुल मंदीर यह सब के सब क्या है आपके लिए चारों सिव मंदीर है पूर्ण करवाया अनेक बहुत विहारों का निर्मान करवाया किसके द्वारा पता चला था हमको आपके लिए वेंस ओंग के ट्रेवलोक्स यूग की के द्वारा उसके बाद जयाने इस मारकों को सरक्षित करने का काम किया था इसी कारण पांडुवंस को 36 गड़ में इस मारक निर्मान कभी का बोला जाता है स्वर्ण यूग अब देखें जब भी कोई कोश्चेन आपन आप क्या करें 8 नंबर में या 15 नंबर में करे हमारा एक नैतिक दाइत्व है कि हम क्या करें अब देखो इसको इंक्लूट करना पड़ेगा कि भाई लास्ट में यह राजवन 36 गड़ के लिए क्यों इंपोर्टेंट है या इनका कॉंट्रिव्यूशन या फिर इनका योगदान क्या रहा है अब देखें 36 के सासान में प्राप्त होती है कि यह जो राजवन से कल्यानकारी प्रजाही तेसी और सम्राज जेवादी सासन आपके लिए था यह करके ठीक है जी देखो यह छोटा सा मेरा प्रयास रहा आपके लिए चुकि यह मेरा आपके लिए पहला वीडियो है और मैं आपसे चाहूंगा आपके के लिए मैं आपका दूलार मैं चाहूंगा अगर मेरा वीडियो आपको सच में अच्छा लगा हो कि मेरा आपसे प्रयास कि सर अगर मैं आपको खशक में घंटा प्रयास कि आप जरूर एक कमेंट करके बताए बिल्कुल ना सोचे कि सर अभी देख रहा हूं एक साल बाद देख रहा हूं या एक करोर साल बाद देख रहा हूं आप जब देख रहे हैं तब कमेंट कर सकते हैं मैं एक करोर साल बाद आ जाओंगा आपके कमेंट को देखने के लिए ठीक कर दो